नमस्कार, एक बार फिर से राधा की रसोई में आपका स्वागत है, आज हम आपको मिस्सी रोटी बनाना सिखाएंगे, मिस्सी रोटी टेश्टी होने के साथ साथ हेल्थी भी होता है, मिस्सी रोटी को बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए मिस्सी रोटी बनाना सुरू करते मिस्टी रोटी बनाने के लिए हमने सामगरी इस प्रकार ली है 200 ग्राम आटा, एक कटोरी बेशन, कसूरी मेधी, कटा हुआ प्याज, नमक, मस्टरड आल, अजवाइन, धनिया की पत्ती, कटा हुआ हरा मिर्च, हल्दी पाउडर, अंचूर पाउडर तो चलिए मिस्टी रोटी बनाना सुरू करते हैं, मिस्टी रोटी बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक बाउल में आटा लेंगे, वेशन ले लेंगे, कटा हुआ प्याज लेंगे, कटी हुई मिर्च लेंगे, आधा चमच हल्दी पाउडर लेंगे, आधा चमच अंचूर पाउडर लेंगे, एक जो थाई चमच अजवाइन लेंगे, एक जो थाई चमच तसूरी मेथी लेंगे, टेस्ट के अकाडिंग नमक लेंगे, दो चमच मस्टर डाल लेंगे, अब हम सारी सामगरी को पहले अच अब हम धनिया पत्ती भी ले लेंगे, सारी सामगरी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, हमारी सारी सामगरी अच्छे से मिक्स हो गई है, अब हम आटा गूत लेंगे, अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डाव कर आठा बोट लेंगे हमारा राटर तयार है अब हम इस पर थोड़ा सा तेल लगातर थोड़ा सा और गुत लेंगे अब हम रोटिया बनाना सुरू करते हैं हम लोई बना लेते हैं लोई में थोड़ा सा आठा लगाकर रोठी बिल लेंगे हमारे रोठी बिल चुकी है अब हम इसको सेख लेंगे अब हम गैस पर एक तवा चड़ा देंगे अब हमारा तवा गर्म हो चुका है अब हम उस पर रोठी डालेंगे रोठी या पक चुकी है अब हम इस पर घी लगाएंगे आप चाहिए तो तेल भी लगा सकते हैं मख़न लगा सकते हैं, घी लगा सकते हैं, कुछ भी लगा सकते हैं आप रोटियों पर अब हम रोटियों को स्टेक लेंगे, आप देख सकते हैं, रोटियां बहुत अच्छी सी की हैं हम जगा जगा रोटियों में चैट कर देंगे, जिससे घी अंदर तक पहुच जाएं हमारी रोटि बन के पैयार है, इसी तरह हम सारे रोटियों बना लेंगे, हमारी ये रोटि भी पक चुकी है, अब हम इसको भी घी से शेख लेंगे, हमारी रोटि भी तढ़ार है, जैसा कि आप देख सकते हैं रोटियां बहुत अच्छी बनी हैं प्लीज आप इस रेशिपी को ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको हमारे ये रेशिपी पसंद आती है तो अपने अनुभाव हमसे जरूर स्यार करें और हमारे वीडियो को लाइक तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और मेरे चैनल को प्रमोट करें